Welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में sociology के practice set को सॉल्व करेंगे। ये जो practice set है स्पेशली पीजीटी के एग्जाम के लिए बनाया गया है, लेकिन जो भी स्टूडेंट चाहे वह नेट, jrf asisstentprofessor यानी sociology से रिलेटेड कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हों, उन सभी के लिए यह वीडियो बहुत ही यूजफुल होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर ए है जाति तथा वर्ण दोनों जन्म पर आधारित है। ऑप्शन नंबर बी है जाति तथा वर्ण दोनों कर्म पर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी दिया गया है जाति तथा वर्ण दोनों समाज का स्तरीकरण करते हैं। एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जाति तथा वर्ण दोनों वर्ग व्यवस्था पर आधारित है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जाति तथा वर्ण ये दोनों व्यवस्था समाज में स्तरीकरण करते हैं। यानी समाज में जो स्तरीकरण देखने को मिलता है, स्तरीकरण मतलब सामाजिक विभेदीकरण में जब उच्चता एवं निम्नता के भाव जुड़ जाते हैं तो उसे सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। सामाजिक स्तरीकरण में सामाजिक स्तरीकरण जो है वो जात के अकॉर्डिंग भी देखा जाता है, यानी जात के अकॉर्डिंग निम्न जाति और उच्च जातियों में इस तरह से बटे होते हैं। बात करें वर्ग की तो वर्ग में भी स्तरीकरण देखने को मिलता है, जिसकी आर्थिक स्थिति कमजोर होती है या फिर जो श्रमिक वर्ग होते हैं और जो आर्थिक रूप से सशक्त होते हैं वो पूंजीपति वर्ग में आते हैं। यानी जो स्तरीकरण है वो जाति व वर्ण, जाति व वर्ण, यहाँ पे वर्ण दिया गया है। वर्ण में कौन कौन से आते हैं? वर्ण में आएगा शूद्र, वर्ण में सबसे नीचे शूद्र, वैश्य, क्षत्रिय और ब्राह्मण। इस तरह से वर्ण व्यवस्था भी जो है देखने को मिलती है। यानी वर्ण व्यवस्था, जात व्यवस्था व फिर वर्ग व्यवस्था, इन तीनों के माध्यम से समाज में स्तरीकरण देखने को मिलता है। फर्स्ट ऑप्शन इसलिए गलत है क्योंकि जाति जो है वो जन्म पर आधारित है, वहीं वर्ण जो है ये किस पर आधारित है? वर्ण व्यवस्था ये कर्म पर आधारित थी। तो इस, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सामाजिक व्यवस्था में जन्म पर आधारित स्तरीकरण का रूप देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर ए है वर्ग व्यवस्था में, ऑप्शन नंबर बी है जाति व्यवस्था में, ऑप्शन नंबर सी दिया गया आश्रम व्यवस्था में, एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संयुक्त परिवार व्यवस्था में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जाति व्यवस्था में। भारतीय सामाजिक व्यवस्था में जन्म पर आधारित स्तरीकरण यह जाति व्यवस्था में देखने को मिलता है। जाति व्यवस्था में जो है जन्म पर आधारित वर्गीकरण देखने को मिलता है। बात करें अगर वर्ण वर्ग व्यवस्था, तो वर्ग व्यवस्था ये किस पे रिलेटेड है? ये इकोनॉमिकली कंडीशन पर रिलेटेड या इकोनॉमिकली कंडीशन के अकॉर्डिंग सामाजिक स्तरीकरण वर्ग व्यवस्था में देखने को मिलता है। वर्ग में व्यवस्था का जो मूल है वो क्या है? वो आर्थिक है।
वर्ग व्यवस्था का मूल आर्थिक है। जाति व्यवस्था ये जन्म पर आधारित होती है। बात करें आश्रम, भारतीय समाज में आश्रम कुल चार आश्रम व्यवस्था है। ब्रह्मचर्य आश्रम पहला है ब्रह्मचर्य आश्रम, दूसरा है गृहस्थ आश्रम, तीसरा है वानप्रस्थ आश्रम और चौथा है संन्यास आश्रम। जो इन चार आश्रम को उम्र के अकॉर्डिंग जो वर्ग व्यवस्था है वो आर्थिक स्थिति के अकॉर्डिंग इसमें सामाजिक स्तरीकरण देखने को मिलता है। जाति व्यवस्था इसमें जन्म या जन्म पर आधारित होती है और वहीं आश्रम व्यवस्था जो होता है वह उम्र के अकॉर्डिंग या फिर आयु से संबंधित होती है। इसमें एक व्यक्ति की कुल सौ वर्ष उम्र मानी गई है। कितनी वर्ष? एक व्यक्ति की टोटल सौ वर्ष उम्र मानी गई है। जो पहला आश्रम है यानी ब्रह्मचर्य आश्रम, ये जीरो से लेकर पच्चीस साल तक, दूसरा पच्चीस से लेकर पचास यानी गृहस्थ आश्रम पच्चीस से लेकर पचास वर्ष तक होता है। वानप्रस्थ आश्रम पचास वर्ष से लेकर कुल पचहत्तर वर्ष तक होता है तथा लास्ट है संन्यास आश्रम, इसमें पचहत्तर से लेकर सौ वर्ष तक लोग व्यक्ति जो है इस आश्रम व्यवस्था के अंतर्गत रहते हैं और इसके द्वारा जो है मोक्ष की प्राप्ति करते हैं। किसके? संन्यास आश्रम में रह के व्यक्ति जो है फाइनली मोक्ष की प्राप्ति करता है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। व्यक्ति के वर्ग का निर्धारण होता है। ऑप्शन नंबर ए है उसके व्यवसाय द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है उसके जन्म द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है उसकी जाति द्वारा एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उसकी सामाजिक परिस्थिति द्वारा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उसके व्यवसाय द्वारा। व्यक्ति के जो वर्ग का निर्धारण है उसके व्यवसाय द्वारा होता है। जो वर्ग का अर्थ होता है अब या वर्ग जो होता है वो स्पेशली आर्थिक कंडीशन से या फिर इकोनॉमिकली कंडीशन से रिलेटेड होता है। यानी वर्ग का निर्धारण स्पेशली कौन करता है? उसका व्यवसाय करता है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जनजातियों को प्राइवेट व्यापारियों के शोषण से बचाने के लिए उनके उत्पादों के लिए यथोचित मूल्य की प्राप्ति के लिए भारत सरकार ने किस संस्था का गठन किया है? यानी जनजातियों के जो जनजातियां हैं उनके उत्पादों को यथोचित मूल्य प्राप्त करने के लिए भारत सरकार के द्वारा वह कौन सी संस्था है जिसकी स्थापना की गई है? तो पहला है ऑप्शन नंबर ए है ट्राइफेड, ऑप्शन नंबर बी है NSFDC, option number C दिया है S S C P and last है option number D I D I T D P. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ट्राइफेड। जनजातियों को प्राइवेट व्यापारियों के शोषण से बचाने के लिए और उनके उत्पादों के लिए यथोचित मूल्य की प्राप्ति के लिए भारत सरकार यानी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा ट्राइफेड नामक संस्था की स्थापना की गई थी। बात करें ट्राइफेड की स्थापना कब की गई तो इस संस्था की स्थापना 1987 में, कब? 1987 के में ट्राइफेड नामक संस्था जो है ये स्थापित की गई और इसका मुख्य लक्ष्य क्या है? जो जनजातीय हैं उनके उनके जो उत्पाद है उनके विपणन से संबंधित है, उत्पादों या जनजातीय उत्पादों के विपणन से संबंधित है जो ट्राइफेड नामक संस्था है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
वर्ण शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था। ऑप्शन नंबर ए है ऋग्वेद में, ऑप्शन नंबर बी है पुराणों में, ऑप्शन नंबर सी दिया गया उपनिषदों में and last option number D स्मृतियों में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद में। वर्ण शब्द का प्रयोग सबसे पहले यह ऋग्वेद में देखने को मिलता है। बात करें वेद, वेदों की कुल संख्या चार है। वेदों की कुल संख्या कितनी है? चार है। पहला है ऋग्वेद, दूसरा है यजुर्वेद, तीसरा है सामवेद और चौथा है अथर्ववेद। बात करें वर्ण व्यवस्था तो वर्ण व्यवस्था सबसे पहले ऋग्वेद में देखने को मिलता है। पहले जो सबसे पुराना प्राचीनतम वेद ऋग्वेद है, यहाँ पर सबसे पहले वर्ण व्यवस्था देखने को मिलती है। वर्ण व्यवस्था इसमें पुरुष सूक्त में बताया गया है कि वर्ण व्यवस्था चार, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चार वर्ण व्यवस्था के बारे में बताया गया है। और ये जो वर्ण व्यवस्था है ऋग्वेद के अकॉर्डिंग एक कर्म पर आधारित थी। किस पर आधारित थी? कर्म, यानी कोई भी व्यक्ति हो, चाहे जिस जाति या फिर जिस फैमिली का हो, लेकिन वो अपने कर्म के अकॉर्डिंग, यानी इस ऋग्वेद में जो वर्ण व्यवस्था थी उसमें एक ही घर में एक ही घर में माली भी रहता था, जुलाहा भी रहता था, और एक ही घर में क्या मतलब जितनी भी जातियां होती हैं जिनका भी अलग-अलग काम होता है, ब्राह्मण भी रह सकते हैं और क्षत्रिय भी रहते हैं, मतलब एक ही जात के सदस्य अपने कर्म के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पर कर्म के अकॉर्डिंग इनका जो है सामाजिक व्यवस्था दी गई थी, इसलिए एक ही फैमिली के लोग अलग-अलग काम करके अपने वर्ण व्यवस्था का चयन कर सकते थे। तो सबसे पहले वर्ण शब्द का प्रयोग ये ऋग्वेद यानी प्राचीनतम वेद ऋग्वेद में मिलता है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किस जनजाति में बहुपति विवाह का प्रचलन नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है टोडा जनजाति, ऑप्शन नंबर बी है कोटा जनजाति, ऑप्शन नंबर सी है नायर जनजाति एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी गोडा जनजाति। हमने इसका इससे रिलेटेड पिछले वीडियो में कुछ बहुपति विवाह से रिलेटेड जो जनजातियां हैं उन, उसका क्वेश्चन करवा ही चुके हैं। तो इसमें इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जो गोडा जनजाति है वो बहुपति विवाह प्रथा या गोडा जनजातियों में बहुपति विवाह प्रथा जो है प्रचलित नहीं है। वहीं बात करें नीलगिरी की टोडा जनजाति, वहीं तमिलनाडु की कोटा जनजाति व केरल की नायर जनजाति, इन जनजातियों में बहुपति विवाह प्रथा प्रचलित है। बहुपति विवाह प्रथा का मतलब होता है कि जब एक समय में एक स्त्री के एक से अधिक पति होते हैं तो उस, उस विवाह या उस विवाह प्रथा को बहुपति विवाह प्रथा कहा जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जनजाति में भातृक बहुपति विवाह का प्रचलन चलन है? ऑप्शन नंबर ए है थारू जनजाति में, ऑप्शन नंबर बी है गोंड जनजाति में, ऑप्शन नंबर सी दिया है टोडा जनजाति में, लास्ट है ऑप्शन नंबर डी भील जनजाति में। ऑप्शन नंबर डी क्या दिया गया है? भील जनजाति में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी टोडा जनजाति में। टोडा जनजातियों में भातृक बहुपति विवाह का प्रचलन है। ये टोडा जनजातियां कहाँ पर पाई जाती हैं? जो टोडा जनजातियां हैं तमिलनाडु के तमिलनाडु के नीलगिर पर्वत में यह देखने को मिलती है। और यहाँ पर बहुपति विवाह का प्रचलन है। और किस टाइप के बहुपति विवाह देखने को मिलता है? तो भातृक टाइप, मतलब यहाँ पर अब जितने भी भाई रहते हैं उन सभी से, सभी से विवाह कर लिया जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक स्तरीकरण एक सृजनात्मक जरूरत है। सृजना सामाजिक स्तरीकरण एक सृजनात्मक जरूरत यानी फंक्शनल नेसेसिटी है। यह यह किस विद्वान से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है Gerhard Lenski, option number B है R K Merton, option number C दिया गया है किंसले डेविस एंड लास्ट है option number D Louis Coser. इसका राइट आंसर है option number C Kingsley Davis. Kingsley Davis तथा विल्बर्ट मूर के अनुसार कोई भी समाज वर्ग विहीन नहीं है। सभी समाज में संस्तरण पाया जाता है। सभी समाजों में संस्तरण इसलिए पाया जाता है कि प्रत्येक समाज यह अनुभव करता है कि सामाजिक संरचना में व्यक्तियों का कोई न कोई स्थान निश्चित होना चाहिए तथा विभिन्न पदों को प्राप्त करने की उन्हें प्रेरणा दी जानी चाहिए। यानी जो डेविस और मूर हैं, किंसले डेविस और मूर हैं, ये एक प्रकार्यवादी समाजशास्त्री हैं। कौन है ये? इनको प्रकार्यवादी समाजशास्त्री के श्रेणी में रखा जाता है। ये जो भी यानी जो बात करें सामाजिक स्तरीकरण यानी सोशल स्ट्रैटिफिकेशन की बात करते हैं, ये बोलते हैं जो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन है वो सोसाइटी के लिए क्या है, सोसाइटी के लिए गुडविल में जो है एग्जिस्ट करता है। यानी सोशल स्ट्रैटिफिकेशन अगर ना रहे तो ये पता नहीं चलेगा। इन, इनके अकॉर्डिंग सोशल स्ट्रैटिफिकेशन के द्वारा ही जो समाज है वो एक संगठन रूप में व्यक्ति जो है अपने कार्य को एक सुचारू ढंग से कर रहा है और समाज को स्थिर और विकसित करने में अपना योगदान दे रहा है। बात करें किंसले डेविस, ये मानते हैं कि अगर सामाजिक स्तरीकरण ना हो, अगर स्तरीकरण ना हो, यहाँ पे कोई भी अगर जैसे आप लोग यू, इसके you UGC वगैरह की जो भी तैयारी कर रहे हैं, तो अगर आपका हो जाता है सोसाइटी में तो हो जाता है, तो आप इस जो ये स्ट्रैटिफिकेशन है इसमें उच्चता में यानी जो ऊपर की श्रेणी है इसमें आ जाते हैं, और अगर नहीं होता है तो आप बॉटम पे रहेंगे। तो सोसाइटी ये बोलते हैं कि अगर इस तरह का स्ट्रैटिफिकेशन हमारे सोसाइटी में एग्जिस्ट करता रहेगा तभी लोग क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पर पावर मिलती है, यहाँ पर सोशल स्टेटस उनका बढ़ जाता है, तो लोग इसको प्राप्त करने के लिए लगातार अपने अंदर इम्प्रूव करते रहते हैं, लगातार प्रयास करते रहते हैं, लगातार कंपटीशन में बैठते हैं। यानी अगर सोसाइटी को और बेटर बनाना है तो उनके अकॉर्डिंग जो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन है वो क्या है, वो गुड है, वो गुड मानते हैं। कौन मानते हैं? किंसले और डेविस। किंसले डेविस और मूर जो है सोशल स्ट्रैटिफिकेशन को सामाजिक जरूरत मानते हैं। यानी इनके इसके अभाव में कोई भी समाज का जो है विकास नहीं हो सकता या फिर वो एग्जिस्ट नहीं कर सकती है। या ऐसा किसका मानना है? किंसले डेविस का। और यह एक प्रकार्यवादी समाजशास्त्री हैं। हम, हमने पहले ही बताया जो प्रकार्यवादी समाजशास्त्री हैं वो मानते हैं कि सोसाइटी में जो कुछ भी एग्जिस्ट कर रहा है वो as a part of society, यानी इसके एब्सेंट में या इसके बिना सोसाइटी कायम ही नहीं रह सकती या फिर इसके बिना सोसाइटी एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
सामाजिक स्तरीकरण के अध्ययन के लिए मैक्स वेबर का उप, उपागम निम्नलिखित में से कौन है? सामाजिक स्तरीकरण के लिए या सामाजिक स्तरीकरण के अध्ययन के लिए मैक्स वेबर का उपागम निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शन नंबर ए है एकल आयामी, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है द्विआयामी, ऑप्शन नंबर सी है त्रिआयामी एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी चतुआयामी। लास्ट है ऑप्शन नंबर डी चतुआयामी। इसका राइट आंसर है option number C Max Weber के द्वारा जो सामाजिक स्तरीकरण यानी सोशल स्ट्रेटिफिकेशन दिया गया है वो क्या है? वो त्रिआयामी दिया गया है। यानी उनके अनुसार शक्ति, शक्ति सत्ता, शक्ति सत्ता और शक्ति सत्ता और जो है आर्थिक, इन तीनों स्थितियों के अकॉर्डिंग मैक्स वेबर ने समाज का या सोसाइटी का जो है क्या किया है, स्ट्रेटिफिकेशन या फिर उनको समाज को बांटे हैं। चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। होकार्ट तथा सेनार्ट जाति की उत्पत्ति के किस सिद्धांत से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है सांस्कृतिक सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी है धार्मिक सिद्धांत, ऑप्शन नंबर डी है राजनैतिक सिद्धांत एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी व्यावसायिक सिद्धांत। ऑप्शन नंबर डी क्या दिया गया है? व्यावसायिक सिद्धांत। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी धार्मिक सिद्धांत। होकार्ट एवं सेनार्ट जात की उत्पत्ति के धार्मिक सिद्धांत से जुड़े हैं। नेसफील्ड व्यावसायिक सिद्धांत से तथा घुरिये ये राजनीतिक सिद्धांत से जुड़े हैं। यानी जो होकार्ट और सेनार्ट हैं वो जाति व्यवस्था की उत्पत्ति के बारे में बताते हैं और ये इनका सिद्धांत कौन सा है? ये धार्मिक सिद्धांत के द्वारा बताते हैं। वहीं अगर बात करें नेसफील्ड, तो नेसफील्ड जो है, नेसफील्ड ये जाति उत्पत्ति का जो जाति की उत्पत्ति बताते हैं ये व्यावसायिक सिद्धांत के आधार पर बताते हैं। वहीं नेक्स्ट कौन है? घुरिये। जो घुरिये हैं वो जात की उत्पत्ति का कारण क्या मानते हैं? राजनीतिक, राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा ये जात की उत्पत्ति के बारे में बताते हैं। यानी यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातियों के संवैधानिक हितों की जांच का जिम्मेदार उच्चतम सरकारी अधिकारी होता है। ऑप्शन नंबर ए है जनजातीय विकास अधिकारी, ऑप्शन नंबर बी है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयुक्त, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है जनजातीय कल्याण अधिकारी एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जनजातीय प्रशासक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अनुसूचित जाति अथवा अनुसूचित जनजाति आयुक्त। यानी जनजातियों के संवैधानिक हितों की जांच का जिम्मेदार या इसका उच्चतम सरकारी अधिकारी अनुसूचित जाति अथवा अनुसूचित जनजाति आयुक्त होता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हट्टन के अनुसार जाति का कार्य है। ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक व्यवहार को नियंत्रित करना, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक परिस्थिति का निर्धारण करना, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी भारतीय समाज को एकता के सूत्र में पिरोना, भारतीय समाज को एकता के सूत्र में पिरोना। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सामाजिक परिस्थिति का निर्धारण करना। हट्टन के अनुसार जाति का कार्य सामाजिक परिस्थिति का निर्धारण करना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में कौन सामाजिक स्तरीकरण हेतु तो प्रकार्यात्मक रूप से प्रकार्यात्मक रूप से उपादेय नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है यह अवसर उपलब्ध कराने में मदद करता है। ऑप्शन नंबर बी है यह जुझारूपन का भाव उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर सी है यह समाज में प्रत्येक जिम्मेदारी निर्धारित करने में सहायक होता है। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी यह समाज में अयोग्य व्यक्तियों की पहचान में सहायक होता है। इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर डी। जो सामाजिक स्तरीकरण है इसका प्रकार्यात्मक कार्य यह नहीं है कि यह समाज में अयोग्य व्यक्तियों के पहचान में सहायक होता है, बल्कि बल्कि यह अवसर उपलब्ध कराने में मदद करता है, जुझारूपन का भाव उत्पन्न करता है और समाज में प्रत्येक जिम्मेदारी निर्धारित या प्रत्येक जिम्मेदारी को निर्धारित करने में जो सामाजिक स्तरीकरण है वो सहायक होता है। इसका कौन सा व्यू देखा गया है? तो इसका प्रकार्यात्मक व्यू है। तो इसमें से कौन सा नहीं है? ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जातियों में ऊर्ध्वाधर एकता पाई जाती है, यह कथन किसका है? जातियों में ऊर्ध्वाधर एकता पाई जाती है, यह कथन किसका है? ऑप्शन नंबर ए है G S Ghurye, option number B है Andre Beteille, option number C दिया गया है मैकिम मैरियट एंड लास्ट है option number D M N Srinivas. इसका राइट आंसर है option number A G S Ghurye. Option number A दिया गया है G S Ghurye. G S Ghurye का कथन है कि जातियों में ऊर्ध्वाधर एकता पाई जाती है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल गधेड़ो किस जनजातीय समुदाय से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है खरिया जनजाति, ऑप्शन नंबर बी है भील जनजाति, ऑप्शन नंबर सी है नायर जनजाति एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी टोडा जनजाति। लास्ट है ऑप्शन नंबर डी टोडा जनजाति। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भील जन। जो गोल गधेड़ो है यह भील भील जनजातियों से संबंधित है। इसमें क्या होता है, गोल गधेड़ों या फिर भील जनजातियों में गोल गधेड़ो प्रथा का उदाहरण एक गुजरात की भील जनजातियों में पाया जाता है। उनमें होली के अवसर पर गोल गधेड़ो नामक लोक नृत्य का उत्सव होता है। उस स्थान पर एक खंभे पर गुड़ और नारियल बांध दिया जाता है। उसके चारों ओर अविवाहित लड़कियां और बाहर के घेरे में अविवाहित लड़के नाचते रहते हैं। लड़कों का प्रयत्न अंदर के घेरे को तोड़कर गुड़ व नारियल प्राप्त करना होता है, जबकि लड़कियां ऐसा करने से रोकती हैं। अगर कोई लड़का घेरे को तोड़कर गुड़ व नारियल प्राप्त कर लेता है तो वह नृत्य करने वाली लड़कियों में से जिससे चाहे उससे विवाह कर लेता है। यानी यह प्रथा गोल गधेड़ों प्रथा कहलाती है और जो कि गुजरात के भील जनजातियों में देखने को मिलती है। यानी क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले प्रभावी जात की अवधारणा विकसित की गई थी। ऑप्शन नंबर ए है एन के बोस द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है ए बैतेई द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है एम एन श्रीनिवास द्वारा एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी योगेंद्र सिंह द्वारा। लास्ट है ऑप्शन नंबर डी योगेंद्र सिंह द्वारा। इसका राइट आंसर है option number C M N Srinivas के द्वारा। किसके द्वारा? एम एन श्रीनिवास के द्वारा। प्रभुत्वपूर्णता की अवधारणा का सामाजिक विज्ञानों में सर्वप्रथम प्रयोग अफ्रीकी राजनीति व्यवस्था के विश्लेषण में हुआ और अफ्रीकी जो है कहाँ पर अफ्रीकी भारतीय समाजशास्त्र में प्रभु जात की अवधारणा को सर्वप्रथम प्रयोग में लाने वाले जो समाजशास्त्री हैं वो एम एन श्रीनिवास हैं। कौन है? एम एन श्रीनिवास। इनका जो है एम एन श्रीनिवास का अध्ययन क्षेत्र कर्नाटक के कुर्ग जनजातियों में, कर्नाटक के कुर्ग जनजातियों में यह अपना अध्ययन करते हैं। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सामाजिक स्तरीकरण का अध्ययन है। ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक समस्याओं का, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक अन्याय का, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक असमानताओं का असमानताओं का एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सामाजिक विघटन का। लास्ट ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सामाजिक विघटन का। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सामाजिक असमानताओं का। जो सामाजिक स्तरीकरण है यह सामाजिक असमानताओं का अध्ययन करता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा सिद्धांत जात की उत्पत्ति से संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है परंपरागत सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी है व्यावसायिक सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी है उद्विकासीय सिद्धांत एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उद्दीपन प्रक्रिया सिद्धांत। ऑप्शन नंबर डी क्या है? उद्दीपन प्रक्रिया सिद्धांत। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उद्दीपन प्रक्रिया सिद्धांत। इससे जाति व्यवस्था की उत्पत्ति के बारे में उद्दीपन प्रक्रिया सिद्धांत यह संबंधित नहीं है। वहीं बात करें जाति व्यवस्था की उत्पत्ति यह परंपरागत सिद्धांत, व्यावसायिक सिद्धांत व फिर उद्विकासीय सिद्धांत, ये तीनों सिद्धांत जो है जाति व्यवस्था की उत्पत्ति से रिलेटेड है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी जाति के प्रति ऐसे वफादारी या अपनी जाति के प्रति ऐसी वफादारी को क्या कहा जाता है जिसमें व्यक्ति अन्य जातियों के हित की उपेक्षा करता है? ऑप्शन नंबर ए है जातिवाद, ऑप्शन नंबर बी है क्षेत्रवाद, ऑप्शन नंबर सी है संप्रदायवाद एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी भाषावाद। ऑप्शन नंबर डी क्या दिया गया है? भाषावाद। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जातिवाद।
काका कालेलकर के अनुसार जातिवाद एक ऐसी उच्च अंध तथा सर्वोच्च समूह भक्ति है जो न्याय, औचित्य, समानता तथा विश्व बंधुत्व जैसी स्वस्थ सामाजिक मानकों की उपेक्षा करता है। या किसके द्वारा कहा गया है? यह वर्ड जो है काका कालेलकर के द्वारा कहा गया है। और यह सिद्धांत या फिर यह जो उपेक्षा है वह क्या कहलाती है? यह जातिवाद कहलाती है। यानी जातिवाद के अंतर्गत जो व्यक्ति होता है वो अपने जाति को श्रेष्ठ बताता है और जो सामने वाले की जाति है उसको नीचा दिखाने की कोशिश करता है। तो यह जो अवधारणा है वह क्या कहलाती है? यह अवधारणा जातिवाद कहलाती है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति की परिभाषा है। जाति की परिभाषा है। ऑप्शन नंबर ए है जाति एक बंद वर्ग है। ऑप्शन नंबर बी है जाति एक अंतर्विवाही समूह है। ऑप्शन नंबर सी है जाति एक बहिर्विवाही समूह है। एंड लास्ट है ऑप्शन नंबर डी जाति एक भूभागीय समूह है। फ्रेंड यह वाला क्वेश्चन जो है हम पिछले वीडियो में एज ए क्वेश्चन के फॉर्म में पूछे थे और ज्यादातर स्टूडेंट के द्वारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर दिया गया था। तो चलिए देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जाति एक बंद वर्ग है। यह किसके, यह किससे रिलेटेड है? यह जाति की परिभाषा या मजुमदार व मदान के द्वारा यह परिभाषा दी गई है कि जाति एक बंद वर्ग है। कभी-कभी ऐसा भी पूछ सकते हैं कि जाति एक बंद वर्ग है, यह परिभाषा या जाति से रिलेटेड यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? तो यह मदन व मजुमदार के द्वारा यह परिभाषा दी गई है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि कथन और कारण से रिलेटेड है। कथन दिया गया है भा, भारत प्रजातियों का अजायब घर है और कारण दिया गया है कि भारत में अनेक जातियां मिलती हैं। तो कूटों की सहायता से इसका जो है सही उत्तर चुनना है। तो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है कि ए आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन नंबर बी है ए आर दोनों सही है लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन नंबर सी है ए ए सही है किंतु आर गलत है। And last option number D A गलत है किंतु आर सही है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग को पता ही है कि जो लास्ट का क्वेश्चन होता है एज ए क्वेश्चन के फॉर्म में होता है, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video. जय।